हम हिंदी में देवनागरी के विषय में पढ़ रहे थे। देवनागरी अर्थात देवनागरी लिपि के विषय में पढ़ रहे थे। देवनागरी लिपि का इतिहास, देवनागरी लिपि के गुण दोष, संशोधन आदि आदि हमने पढ़ लिए थे। आज ये देवनागरी से संबंधित एक तथ्य और रह गया, इसको भी हम पढ़ लेते हैं। सुझावों से सहमति या विमति, क्योंकि टीजीटी, पीजीटी, एल ग्रेड आदि जो हिंदी साहित्यिक परीक्षाएँ होती हैं तो उनमें देवनागरी लिपि से संबंधित प्रश्न अवश्य बनते हैं, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। जहाँ तक इन सुझावों के प्रयोग पर सहमति या असहमति का प्रश्न है, वहाँ तक कहा जा सकता है कि यह प्रश्न विशुद्ध वैज्ञानिक न होकर भावात्मक भी है। ऊपर जो सुझाव दिए गए थे वे छाप छापा खाने एवं टाइपराइटर की सुविधा के लिए थे। इन सुधारों के सुझाव के समय यह ध्यान बिल्कुल नहीं रखा गया कि इस लिपि सुधार से भाषी, भाषा की दुर्गति हो जाएगी। जब इन सुझावों को दिया गया तो इन पर कि इनके, इन जो ये सुझाव थे इनके प्रयोग पर सहमत या असहमति का प्रश्न है। वहाँ तक कहा जा सकता है कि यह प्रश्न विशुद्ध वैज्ञानिक न होकर भावात्मक भी है। मतलब ये एक तरीके से पूरी तरह वैज्ञानिक नहीं है, भावात्मक भी है। जो ऊपर सुझाव हमने पढ़े थे, इससे पहले जो हमने सुझाव पढ़े थे देवनागरी लिपि के विषय में, तो जब ये सुझाव दिए गए तो वहाँ पर यह ध्यान नहीं रखा गया छापा खाने एवं टाइपराइटर की सुविधा के लिए थे। ठीक, इन सुधारों, ये जो सुधार के प्रयास किए गए थे वे छापा खाने एवं टाइपराइटर की सुविधा के लिए दिए गए थे। इन सुधारों के सुझाव के समय यह ध्यान नहीं रखा गया कि जब इन सुधारों को, मतलब इन सुझावों के आधार पर इनमें सुधार किया जाएगा तो भाषा की दुर्गति हो जाएगी, यह बात ध्यान नहीं रखी गई। ठीक, इसमें छापे खाने की छपाई में शुद्धता भले ही नहीं रही, भले ही बनी रहे, पत्र लेखन में इतनी कठिनाइयाँ आती कि भाषा की शुद्धता को बनाए रखना ही कठिन काम था। <clears throat> मतलब ये था कि इन सभी का कि इसमें छापे खाने की छपाई में शुद्धता भले ही बनी रहे, ठीक, पत्र लेखन में इतनी कठिनाइयाँ आती कि भाषा की शुद्धता को बनाए रखना ही कठिन काम हो गया था। उदाहरण आप देख सकते हैं, ई की छोटी ई की मात्रा होती है ये, मतलब ये ई, ई स्वर है जिसे हम छोटी की मात्रा के रूप में भी प्रयोग करते हैं। तो इसको मात्रा को आगे लगाने का परिणाम यह हो, होता है कि दोनों मात्राएं कालांतर में एक हो जाती हैं, कोई भेद नहीं रहता। यह तो एक उदाहरण है, अन्य सुधारों में भी ऐसा ही होता है। इसीलिए जन सामान्य ने नब्बे प्रतिशत सुधारों को अमान्य कर दिया। अतः हम भी इन सुधारों के, इन जो ये सुधार हुए थे इनके सुझावों से असहमत हैं। मतलब कि हम भी इनसे सहमत नहीं हैं। नागरी लिपि का मानकीकरण। नागरी लिपि का प्रयोग हिंदी में तो होता ही है, मराठी तथा नेपाल वाले भी इसका प्रयोग करते हैं। मतलब कि जो नागरी लिपि है वह हिंदी में तो प्रयोग होती ही है, इसे मराठी तथा नेपाल वाले भी प्रयोग करते हैं। संस्कृत की तो लिपि है ही देवनागरी। इसे मानक रूप देने की दिशा में कई व्यक्तियों तथा संस्थाओं ने काम किए हैं, किंतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण काम केंद्रीय हिंदी निदेशालय का है। मतलब जिसमें सुधार का महत्वपूर्ण कार्य किया है वह केंद्रीय हिंदी निदेशालय ने किया है, जिसने अखिल भारतीय स्तर पर विद्वानों के विचार करके, विद्वानों से विचार करके सभी भारतीय भाषाओं की लिपि के रूप में उसमें कुछ नए चिन्ह भी जोड़े हैं तथा उसे मानक रूप भी दिया है। जहाँ तक <clears throat> नागरी के मानकीकरण का संबंध है, आगे दिए गए अक्षरों में अक्षरों के दो दो रूप हैं, जिनमें से एक एक अलग अलग, एक एक अलग दिए गए अक्षर अब मानक माने जाते हैं तथा काफ़ी लोग इन्हीं का प्रयोग कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं प्राप्त विकल्प और मतलब ये प्राप्त, ये जो प्राप्त विकल्प हैं और यहाँ पर मानक रूप है इसमें, इस तरह से कि किसका कहाँ से कौन सा मानक माना गया है। क्योंकि सुझावों में क्या किया गया था, ये इस तरह की मात्राएँ बनाकर भी दी गई थी, लेकिन मान्यता किसको मिली है, इस वाले को, इस वाले, इन इधर वालों को मान्यता मिली है। ठीक है, तो हमने अब आज देवनागरी लिपि के विषय में हमारा जो पाठ चल रहा था देवनागरी लिपि का, वह पूर्ण हो गया है। और देवनागरी लिपि से संबंधित कोई भी तथ्य आदि के विषय में और जानकारी या मतलब उनसे संबंधित कुछ प्रश्न ना समझ आए तो कमेंट करके अवश्य पूछिए।